यहेचकिल भवश्वर्ता की पुस्तक अध्याय बाईस और यहोवा का यहवचन मेरे पास पहुँचा, हे मुनश के संतान, क्या तू उस हत्यारे नगर का न्याय न करेगा, क्या तू उसका न्याय न करेगा, उसको उसके सब घिनोने काम जता दे, और कहा, परमेश्वर यहोवा यहो कहता है, हे नगर तू अपने बीच में हत्या करता है, जिससे तेरा समय आए, और अपनी ही हानी करने और अशुद्ध होने के लिए मूरते बनाता है, जो हत्या तूने की है, उससे तू दोशी ठेरी, और जो मूरते तूने बनाई है, उनके कारण तू अशुद्ध हो गई है, तूने अपने अंते के दिन को समीप कर दिया है, और अपने पिछले वर्षों तक पहुँच गई है, इस कारण मैंने तुझे जाती-जाती के लोगों की और से नामधराई का और सब देशों में ठ ठटे का कारण कर दिया है, हे बदनाम, हे हुलड से भरे होए नगर, जो निकट और जो दूर है, वे सब तुझे ठटो में उड़ाएंगे, देख, इसराल के प्रधान लोग, अपने अपने बल के अनुसा तुझ में हत्या करने वाले हुए है, तुझ में माता-पिता जाना, और मेरे विश्राम दिन को अपवित्र किया है, तुझ में लुच्चे लोग हत्या करने को तत्पर हुए, और तेरे लोगोंने पहाडों पर भोजन किया है, तेरे बीच महापाप किया गया है, तुझ में पिता की देह उगारी गए, तुझ में कृत्यमति स्त्री से भी भोग किया गया है, किसी ने तुझ में पडोसी की स्त्री के साथ गिनोना काम किया, और किसी ने अपनी बहु को बिगाड कर महापाप किया है, और किसी ने अपनी बहीन अर्थात अपने पिता की बेटी को बरश्ट किया है, तुझ में हत्या करने के लिए उन्होंने घूस तुने ब्याज और सूध लिया और अपने पडोसियों को पीस पीस कर अन्या से लाब उठाया और मुझको तुने बुला दिया है। यहवा की यही वानी है। तीर रहेंगे। मुझ यहवा ने यह कहा है और ऐसा ही करूँगा। मैं तेरे लोगों को जाती-जाती में तीतर भीतर करूँगा। और देश-देश में छितरा दूँगा। और तेरी अशुदता को तुछ में से नाश करूँगा। और तु जाती-जाती के देखते हुए अ इसराल का घराना मेरी दुष्टी में धातु का मैल हो गया है। वे सब के सब पट्टी के बीच के पीतल और रांगे और लोहे और शीसे के समान बन गये। वे चांदी के मैल के समान हो गये है। इस कारण प्रभु यहोवा उनसे यो कहता है। इसलिए कि तुम सब के सब कि मेल के समान बन गए हो, सो देखो, मैं तुमको यरुशलिम के भीतर इकटा करने पर हूँ. जैसे लोग चांदी, पीतल, लोहा, शीशा और रांगा इसलिए भट्टी के भीतर बटोर कर रखते हैं कि उसे आँख फूख कर पिगलाए, वैसी ही मैं तुमको अपने कोप और ज बीच पिगलाए जाओगे. जैसे चांदी भट्टी के बीच में पिगलाए जाती है, वैसे ही तुम उसके बीच में पिगलाए जाओगे. जब तुम जान लोगे कि जिसने हम पर अपनी जलजलाहर भढ़काई है, वहा यहवा है. फिर यहवा का यहवचन मेरे पास पहुच हे मनुष्य के संतान, उस देश से कह, तु ऐसा देश है, जो शुद्ध नहीं हुआ, और जलजला हट के दिन में तुझ पर वर्षा नहीं हुई, तेरे भविश्वक्ताओं ने तुझ में राजदुरह की गोश्टी की, उन्होंने गरजने वाले सिहं की नाई आहेर पकड़ा और प्राणियों को खा डाला है, वे रखे हुए अनमोल धन को छीन लेते हैं, और तुझ में बहुत स्त्रियों को विद्वा कर दिया है, उसके याज़कों ने मेरी व्यवस्ता का अर्थ कीच खाच कर लगाया है, और मेरी पवित्र वस्तुओं को आपवित्र किया है, उन् निश्चिंत रहते हैं, जिससे मैं उनके बीच अपवित्र ठारता हूँ, उसके प्रधान हुंडारों की नाई अहर पकड़ते और अन्याय से लाब उठाने के लिए हत्या करते हैं, और प्रान घात करने को तक पर रहते हैं, और उसके भविश्वक्ता उनके लिए कई लेस करते हैं, उनका दर्शन पाना मिध्या है, यहवा के बिना कुछ कहे भी, वे यह कहकर जूटी भावी बताते हैं, कि प्रभु यहवा यो कहता है, देश के साधरन लोग भी अंधेर करते और पराया धन चीनते हैं, वे दीन दरिद्र को पीशते और न्याय की चिनता छोड़ कर परदेशी पर अंधेर करते हैं, और मैंने उनमें ऐसा मनुष्य धूनना चाहा, जो बड़े को सुधारे, और देश के निमित नाके में मेरे सामने ऐसा खड़ा हो, कि मुझे उसको नाश न करना पड़े, परन्तु ऐसा कोई न मिला, इसकारन मैंने उन पर अपना रोश बढ़काया, और अपनी जलजलाहट की आग से उन्हें भस्म कर दिया है, मैंने उनकी चाल उन्ही के सिर पर लवटा दिये है, परमिश्वर यहवा की यही वानी है